नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम विज्ञान से संबंधित कुछ प्रश्नों को यहाँ डिस्कस करेंगे। तो चलिए जिन प्रश्नों को हम डिस्कस करने वाले हैं उनको देख लेते हैं। तो इसमें जो हमारा प्रश्न है कि प्रकाश की तीव्रता नापने के लिए जिस उपकरण का उपयोग किया जाता है उसे कहते हैं। ठीक है, तो प्रकाश की तीव्रता जिस उपकरण से नापी जाती है उस उपकरण का नाम यहाँ पर हमें बताना है। ठीक है, ऑप्शन ए है एनीमोमीटर, ऑप्शन बी है कोलोरीमीटर, ऑप्शन सी है लक्समीटर और ऑप्शन डी है अल्टीमीटर। तो इसका जो सही आंसर है वह है लक्स मीटर, यानी लक्स मीटर के द्वारा प्रकाश की तीव्रता का मापन किया जाता है। ठीक है, तो प्रकाश की तीव्रता नापने का उपकरण क्या है? लक्स मीटर। जबकि जो कोलोरीमीटर है यह एक प्रकाश सुग्राही उपकरण है जो किसी पदार्थ द्वारा अवशोषित किए जाने वाले रंग को मापता है। आगे बढ़ते हैं कि जो रडार होती है, रडार उपयोग में आता है, रडार किस उपयोग में आता है वो हमें बताना है। ठीक है, ऑप्शन ए है प्रकाश तरंगों द्वारा वस्तुओं का पता लगाने में, ध्वनि तरंगों को परावर्तित कर वस्तुओं का पता लगाने में, फिर है रेडियो तरंगों द्वारा वस्तुओं की स्थिति ज्ञात करने में, और अगला है वर्षा करने वाले बादलों का पीछा करने में। तो इसका जो सही आंसर है वह है रेडियो तरंगों द्वारा किसी वस्तु की स्थिति ज्ञात करने में हम रडार का उपयोग करते हैं। आगे बढ़ते हैं कि जो रडार है, रडार शब्द मूलतः एक संक्षिप्त रूप है जिसका पूर्ण रूप है रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग। यह वस्तुओं का पता लगाने वाली एक प्रणाली है जो सूक्ष्म तरंगों का उपयोग करती है। इसके द्वारा रेडियो तरंगों के माध्यम से दूर की वस्तुओं की स्थिति, ऊंचाई, दिशा और गति ज्ञात की जाती है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी राशि रिएक्टर पैमाने पर मापी जाती है? ऑप्शन ए है हिमनदी की चाल, ऑप्शन बी है जनसंख्या वृद्धि, ऑप्शन सी है भूकंप भूकंप की तीव्रता और ऑप्शन डी है पृथ्वी के अंदर का तापमान। तो इसका जो सही आंसर है वह है भूकंप की तीव्रता, यानी रिएक्टर पैमाने पर भूकंप की तीव्रता मापी जाती है। आगे बढ़ते हैं कि जो रिएक्टर स्केल है यह भूकंप की तीव्रता को मापने का एक पैमाना है। यह एक लॉगरिथमिक स्केल है जिसमें एक से नौ तक बराबर बंटा पैमाना होता है। रिएक्टर स्केल में प्रत्येक आगे की संख्या अपने ठीक पीछे वाली संख्या के दस गुने परिमाण के बराबर होती है।
आगे बढ़ते हैं कि निम्न में से भूकंप मापी यंत्र कौन सा है। ठीक है, भूकंप मापी यंत्र हमें बताना है। ऑप्शन ए है कैस्कोग्राफ, ऑप्शन बी है सीस्मोग्राफ, ऑप्शन सी है गीगर काउंटर और ऑप्शन डी है रेनगेज। तो इसका जो सही आंसर है वह है सीस्मोग्राफ, यानी बी नंबर का ऑप्शन इसका सही है। आगे बढ़ते हैं कि जो सीस्मोग्राफ होता है, सीस्मोग्राफ से भूकंप की तीव्रता को मापते हैं। कैस्कोग्राफ जो होता है यह पौधों की वृद्धि मापने का यंत्र है, जिसका आविष्कार भारतीय वैज्ञानिक जगदीश चंद्र बोस ने वर्ष 1900 में किया था। और जो रेनगेज है यह वर्षा मापी यंत्र है और जो गीगर काउंटर है यह एक प्रकार का कण अनुवेदक है जो आयनित विकिरण को मापता है। आगे बढ़ते हैं कि झूठ का पता लगाने वाला यंत्र किस नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो झूठ का पता लगाने वाला यंत्र हमें बताना है। ऑप्शन ए है पॉलीग्राफ, ऑप्शन बी है पायरोमीटर, ऑप्शन सी है गायरोस्कोप और ऑप्शन डी है काइमोग्राफ। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए पॉलीग्राफ, यानी झूठ का पता लगाने के लिए पॉलीग्राफ का यूज किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, जो पॉलीग्राफ होता है यह आता है झूठ का पता नहीं लगा, झूठ का पता लगाने वाला यंत्र है। पायरोमीटर जो है वह उच्च ताप मापने का यंत्र है। गायरोस्कोप जो है वह घूमती हुई वस्तुओं की गति नापने का यंत्र है। और जो काइमोग्राफ है यह शरीर की क्रियाओं को ग्राफ द्वारा निरूपित करने वाला यंत्र है। आगे बढ़ते हैं कि निम्न में से सुमेलित नहीं है, यह बताना है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। भूकंप, सीस्मोग्राफ, ऊंचाई, अल्टीमीटर, विद्युत धारा, एक्टीमीटर और प्रतिरोध ओम। ठीक है, तो इसमें जो विद्युत धारा है वह एक्टीमीटर से नहीं अमीटर से मापी जाती है। तो इसका जो सही आंसर होगा वह होगा ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं कि जो कैरेटोमीटर का उपयोग किस लिए किया जाता है, तो कैरेटोमीटर का उपयोग हमें बताना है। इसके लिए हमारे पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए है प्रकाश की तीव्रता मापने के लिए, ऑप्शन बी है सोने की शुद्धता मापने के लिए, ऑप्शन सी है हृदय की ध्वनि सुनने के लिए और ऑप्शन डी है रक्तचाप मापने के लिए। तो इसका जो सही आंसर है वह है सोने की शुद्धता मापने के लिए, यानी कैरेटोमीटर का यूज किया जाता है सोने की शुद्धता मापने के लिए। आगे बढ़ते हैं कि जो कैरेटोमीटर है इससे तो सोने की शुद्धता का पता लगाते हैं। लक्स मीटर का उपयोग जो किया जाता है वह प्रकाश की तीव्रता मापने के लिए किया जाता है।
आगे बढ़ते हैं कि ताप के निम्नलिखित में से किस पैमाने में ऋणात्मक मान नहीं होता है। ठीक है, हमें बताना है कि ताप के किस पैमाने में ऋणात्मक मान नहीं होता है। ऑप्शन ए है सेल्सियस, ऑप्शन बी है फ़ारेनहाइट, ऑप्शन सी है केल्विन और ऑप्शन डी है र्यूमर। तो इसका जो सही आंसर है वह है केल्विन, यानी केल्विन जो ताप का पैमाना है इसका कोई ऋणात्मक मान नहीं होता है। आगे बढ़ते हैं कि सेल्सियस, फ़ारेनहाइट और र्यूमर पैमाने का मान ऋणात्मक होता है, जबकि केल्विन पैमाने का मान ऋणात्मक नहीं होता है। आगे बढ़ते हैं कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन एक सुमेलित नहीं है। ऑप्शन ए है ओडोमीटर, वाहनों के पहियों द्वारा तय की गई दूरी मापने के लिए। ऑन्डोमीटर, विद्युत चुंबकीय तरंगों की आवृत्ति मापने के लिए। ऑडियोमीटर, ध्वनि की तीव्रता मापक यंत्र और एमीटर, विद्युत शक्ति का मापक यंत्र। तो इसका जो सही आंसर होगा वह होगा ऑप्शन डी, क्योंकि जो एमीटर है यह विद्युत धारा मापने का यंत्र है, विद्युत शक्ति मापने का यंत्र नहीं है। ठीक है, तो एमीटर जो है विद्युत धारा मापन के लिए प्रयुक्त होता है, ना कि विद्युत शक्ति मापन के लिए। आगे बढ़ते हैं कि इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राफ यानी ईईजी से क्या मापा जाता है। ऑप्शन ए है मस्तिष्क की विद्युतीय गतिविधि को मापने वाला यंत्र, ऑप्शन बी है शरीर के आंतरिक अंगों का निरीक्षण करने वाला यंत्र, ऑप्शन सी है सागर की गहराई मापने की युक्ति और ऑप्शन डी है कोणीय वेग मापक यंत्र। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए, यानी मस्तिष्क की विद्युतीय गतिविधि मापने को मापने वाला जो यंत्र है वह है ईईजी। आगे बढ़ते हैं, जो ईईजी है मस्तिष्क की विद्युत गतिविधि को मापने वाला यंत्र है। एंडोस्कोप है शरीर के आंतरिक अंगों का निरीक्षण करने का यंत्र है। फैदोमीटर सागर की गहराई मापने का यंत्र है और जायरोस्कोप कोणीय वेग मापक यंत्र। Thank you दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।